नमस्कार दोस्तो, ग्रेट टेलेंट वोईस ओर में आपका हार दीख स्वागत है। हौसले बुलंद कर रास्तों पे चल दे, तुझे तेरा मुकाम मिल जाएगा। बढ़कर अकेला तू पहल कर, देखकर तुझको काफिला खुद बन जाएगा। दोस्तो, असंभव कुछ भी नहीं है, अगर आप ठान ले, समंदर भी आपका रास्ता रोक नहीं पाएगा। जरूरी है तो बस एक कदम बढ़ाने की, इस वीडियो में ऐसे ही कुछ बात कहीं गई है। आशा करता हूँ, आपको ये शौट वीडियो पसंद आएगा। धन्यवाद। किसने सुचा था कि दुनिया के सब से लोग प्रियर और प्रतिस परदी खेल के फाइनल में क्रोश्रिया पहुँचीगी। बड़ी बड़ी टीमें जर्मनी, ब्राजिल, अर्जेंटिना साब एक एक करके बाहर हो गई। और वो टीम फाइनल में आ गई जिससे कोई खास उमीद नहीं थी। कुछ ऐसा ही हमारी जिन्दगी में भी हो सकता है। भले मावा, भाइबहन, टीचर्स और ये दुनिया आप से कोई खास उमीद ना करती हो पर आप भी टॉप पर पहुँच सकते हैं। आगा अधीत क्या था? कोई फरक नहीं पड़ता। आपके संसाधन क्या है? कोई फरक नहीं पड़ता। फरक पड़ता है तो बस एक चीज का चोटी पर पहुँचने की आपकी जिद्द। जब आप सब कुछ भूलकर किसी एक चीज के पीछे पड़ जाते हैं। दिन रात उसी को पाने की बारे में सूचते हैं। उस तक पहुँचने के लिए जी तोड मेहनत करते हैं। तो आप उस तक पहुँच जाते हैं। फिर चाहे वो फुटबॉल का वर्ल्ड कप हो। I.A.S. का एक्जाम हो। आपके मन चाही नोकरी हो या कुछ और। आप उस तक पहुँच ही जाते हैं। दुनिया ऐसे एक्जामपल से भरी है जिनके बारे में किसी ने सोचा भी नहीं था। कि वो एक दिन चोटी बढ़ होगी। धिरुभाय अमबानी के पास ना बड़ी बड़ी डिगरिया थी और ना पैसा था। फिर भी वे देश की सबसे बड़ी कमपनी के संस्थापक बन गए। मंद बुध्धी कहे जाने वाले एलबर्ट आइस्टिन से तो किसी ने पढ़ने लिखने की भी उम्मीद नहीं की थी। और वे विश्व के महान तब वे ज्यानिकों में से एक बन गए। यानि इनके साथ वो हुआ जो किसी ने सूचा भी नहीं था। शायद उन्होंने खुद भी। अक्सर हम दुसरों को ज्यादा और खुद को कम आँख दे हैं। हमें खुद अपनी शक्तियों का पता नहीं होता। और इसलिए अंतिम परिणाम देखकर हम खुद भी दंग रह जाते हैं। मुझे भरोसा है आज वर्ल्ड कप के फाइनल में पहुँचकर क्रोशिया की खिलाडी भी कहीं न कहीं आश्चिरे चकीत होगे। और आज उन्हें भी एहसास हो रहा होगा कि वो हो सकता है जो उन्होंने सोचा ही नहीं। आप भी अपने लक्ष को पाने के लिए जी जान से जुग जाईए। और अकल पित को अपेक्षिक करिए क्योंकि अगर आप में भी अपनी मनसिल पाने की जिद्ध है तो आपके साथ भी वो हो सकता है जो आपने सुचा ही नहीं